Hello guys and welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी ठीक होंगे गाइस। सो इस टाइम पर जो रीडिंग लेकर आई हूँ आप सभी के लिए जनरल बेसिस की रीडिंग है। आपके पर्सन की सीक्रेट एनर्जीज आपके लिए क्या कुछ है, क्या कुछ निकल कर आ रही हैं इस टाइम पर राइट now जब आप इस रीडिंग को देख रहे हो, इन एनर्जीज को आज हम चेक करने वाले हैं गाइस कि आखिर सीक्रेट एनर्जीज क्या है, आपके पर्सन अंदर से आपके लिए क्या एनर्जीज़ को महसूस करते हैं, उन पर्सन के माइंड में आपके लिए कैसी इमेज है, क्या कुछ सोचते हैं आपके पर्सन एंड राइट now की एनर्जीज़ को गाइस हम देखने वाले हैं कि जब आप इस टाइम पर इस रीडिंग को देख रहे हो सडनली गाइस अगर आपको ये रीडिंग इस टाइम पर मिल रही है तो definitely this reading is for you. आप देख सकते हैं इस रीडिंग को किसी भी साइन के हैं, आप देख सकते हैं रीडिंग एनर्जीज के बेसिस पे है। सो गाइस कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर से करें। Please do like, subscribe and share this channel if you like this readings. So मैं स्टार्ट कर लेती हूँ। पर्सन का नेम गाइस ज़रूर से लेना है। Thank to universe, ओम नमः शिवाय ज़रूर से लिखे कमेंट सेक्शन में। स्टार्ट कर लेते हैं आपके पर्सन की, जो पर्सन जिनके बारे में इस टाइम पर आप सोच रहे हैं, जिनका नाम आप सोच रहे हैं, जिनका ख्याल आपको आ रहा है, जिन किसी का नाम इस वक्त आपने लिया है, उन पर्सन की सीक्रेट एनर्जीज आपके लिए क्या कुछ है, छिपी हुई मन की फीलिंग्स क्या है इन पर्सन की आपके लिए। Okay, so letting go first energies guys, यहाँ पर let go की एनर्जीज, किस चीज़ को let go कर रहे हैं पर्सन, कुछ तो ऐसा है जहाँ पर जो द सोर्स। ओके, इस टाइम पे गाइस जब आप इस रीडिंग को देख रहे हैं ना, बिल्कुल करंटली राइट now energy में यहाँ पर देख रही हूँ कि ये पर्सन कुछ जैसे आ, आपके बारे में जैसे पर्सन कुछ जान रहे हैं, जैसे पर्सन आपको कहीं सोशल मीडिया के थ्रू आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं, आपके बारे में बहुत कुछ जानना चाह रहे हैं पर्सन। बहुत ज़्यादा इस टाइम पे इन पर्सन के मन में ना मुझे आपके लिए क्यूरियोसिटी नज़र आ रही है कि जैसे आपके लिए कुछ तो ऐसा है, कुछ तो ऐसा साइन एंड सिंबल आपकी तरफ से कुछ मिला है, या जब इन पर्सन ने आ, क्योंकि मुझे लग रहा है गाइस ये पर्सन जो है ना कुछ से छिप छिप कर देख रहे हैं, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है। कोई नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हो सकते हैं यहाँ पर कि जब पहले तो इन पर्सन जो है आपसे दूर चले गए, डिस्टेंसेस में आ गए आपके साथ में, बट जब मैं कह रही हूँ ना गाइस, देखिए इस कार्ड को ध्यान से please, if you are able to see this card, कि पहले तो ये पर्सन आपसे दूर चले गए, आपसे डिस्टेंसेस में आ गए, बट उसके बाद कुछ ही टाइम बाद देखिए इन पर्सन को कितना ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रेस की एनर्जीज मिल रही हैं, कितना ज़्यादा ये पर्सन जो है मन में स्ट्रेस को लेकर घूम रहे हैं, कितना ज़्यादा इन पर्सन के मन में बर्डन आ रहा है, कितना कुछ इन पर्सन को एकदम से जैसे अपनी लाइफ में इरिटेशन सी महसूस हो रही है, खालीपन महसूस हो रहा है, अधूरापन महसूस हो रहा है, और बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं उलझन उनके दिलो दिमाग में इस टाइम पर मुझे बनी हुई नज़र आ रही है कि बहुत ज़्यादा इन पर्सन को किसी बात को लेकर स्ट्रेस है, परेशान है, कुछ तो ऐसा है जो बार बार इन पर्सन को परेशान कर रहा है, कुछ तो ऐसा है इन पर्सन के लाइफ में जो बार बार इन पर्सन के मन में आता है। ये पर्सन चाहे उसको कितना भी भूलने की कोशिश क्यों ना करें, कितना भी पर्सन क्यों ना कोशिश करें कि आ, उससे बाहर निकल जाएं, बट उन चीज़ों से पर्सन बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। और रिजल्ट में क्या निकल रहा है कि पर्सन गाइस आपसे इस टाइम पे बात तो नहीं कर रहे हैं और साइलेंस एनर्जीज मुझे नज़र आ रही है कि आपको तो ये पर्सन ऐसे दिखा रहे हैं कि जैसे इस टाइम पे पर्सन बिल्कुल साइलेंस है या फिर किसी बात का उनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ऐसी एनर्जी हो सकती है कुछ केसेस में guys, not in all the cases. But यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि पर्सन को बिल्कुल आपके बिना चैन नहीं है, बिल्कुल ही पर्सन को आपके बिना अच्छा नहीं लग रहा है अपनी लाइफ में। और पूरी तरह से मैं देख रही हूँ गाइस ये आपके लिए ही ओवर थिंक कर रहे हैं, आपके लिए ही सोच रहे हैं और आपके ऊपर एक तरीके से इन पर्सन की नज़र है कि इस टाइम पर आप अपनी लाइफ में आखिर क्या कर रहे हो, इन पर्सन के बिना आपकी लाइफ में आखिर क्या कुछ है। क्योंकि इनकी लाइफ में तो गाइस अलोन की एनर्जीज है। मेरे पास में कार्ड आ चुका है, इन पर्सन की बिल्कुल फीलिंग इस टाइम पर छुपी नहीं रह गई है, बिल्कुल इन पर्सन की फीलिंग्स आज मैं आपके सामने रीड कर रही हूँ यहाँ पर कि पर्सन अलोन महसूस कर रहे हैं आपके बिना, स्ट्रेस में है और काफ़ी सारी चीज़ें आपके लिए सोच रहे हैं, बहुत कुछ सोच रहे हैं। जैसे अपनी लाइफ में क्या आप आगे बढ़ चुके हो, क्या आपकी लाइफ में कोई न्यू बिगिनिंग है, क्या कोई और पर्सन है, या फिर शायद आपकी डेली एक्टिविटीज़ पे बहुत ज़्यादा इन पर्सन इस टाइम पर नज़र रखी है तो उनको शायद ऐसा महसूस हो रहा है कि आ, आपकी जो बिहेवियर है उसमें कुछ चेंजेस आ रहे हैं। मतलब कुछ ना कुछ ऐसा मुझे लग रहा है कि कुछ टाइम तक इन पर्सन के मन में जैसे कोई भ्रम की स्थिति बनी हुई नज़र आ रही है। सो ऐसी किसी सिचुएशन में इस टाइम पे पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं आपके लिए, ऐसी एनर्जी इन पर्सन के मन में मुझे शो हो रही है। कोई फ्रेंड हो सकते हैं, ओके सो थंडरबोल्ट की एनर्जीज, कोई फ्रेंड हो सकता है या कोई कॉमन फ्रेंड या कोई फैमिली मेम्बर जिससे मुझे लग रहा है जो आपको भी जानते हों, उनको भी जानते हों, जो आप दोनों को ही मतलब जानते हो, ऐसी एनर्जी को मैं देख रही हूँ। उन पर्सन की तो जैसे इन पर्सन ने बहुत ज़्यादा पूछताछ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके बारे में जानना चाह रहे हैं, कहीं ना कहीं गुस्से में बहुत ज़्यादा इस टाइम पे पर्सन नज़र आ रहे हैं, गुस्सा करने वाले बहुत ज़्यादा पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं गाइस। आपके जो भी पर्सन है इनको बहुत जल्दी से गुस्सा आ जाता है, ऐसे नेचर के पर्सन हो सकते हैं। ऐसी एनर्जीज मैं यहाँ पर देख रही हूँ जिन्हें बहुत जल्दी से गुस्सा आ जाता है, बट उतनी जल्दी से गुस्सा ठंडा भी हो जाता है, ऐसी एनर्जीज हो सकती है। सो थंडरबोल्ट की एनर्जीज यहाँ पर क्यों है इन पर्सन की, किसके ऊपर इतना ज़्यादा पर्सन इस टाइम पर गुस्सा कर रहे हैं, क्योंकि पर्सन सोच तो आपके बारे में ही रहे हैं बट इतना ज़्यादा नाराज़गी और गुस्सा। Okay so the creator, the fool, okay so खुद पर ही इस टाइम पे पर्सन बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे हैं, खुद पर ही गुस्सा आ रहा है अपने आप को ना गाइस इस टाइम पे ध्यान से देखिए गाइस इस एनर्जीज़ को कि पर्सन इतना ज़्यादा अपने आप को ही कहीं ना कहीं फूल की एनर्जीज़ में मान रहे हैं। इनको ना अंदर से ऐसी वाली फीलिंग आ रही है कि शायद मैं ही फूल हूँ, शायद मैंने ही जो है मूर्खता करी है, शायद मैंने ही, मुझसे ही गलती हुई है, शायद मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, अगर मैंने ऐसा ना किया होता तो शायद आज मेरी लाइफ ऐसी ना होती, चीज़ें ऐसी डिस्टर्ब ना हुई होती और ये पर्सन आज अपनी लाइफ में अलोन ना बैठे होते, अकेले ना होते, स्ट्रेस में ना होते। सो ऐसी एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा ही पर्सन महसूस कर रहे हैं कि अगर इन पर्सन ने कोई फुल एनर्जीज ना की होती, जल्दबाजी में डिसीज़न ना लिया होता, या फिर शायद उस वक्त डिसीज़न ले लिया होता जब आपके रिलेशन में सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी जिस पॉइंट पर आकर, और इन पर्सन ने नहीं लिया या आपको इग्नोर कर दिया, आपको ब्लेम कर दिया या फिर आपसे नाराज़ हो गए और अब आप इनसे नाराज़ हो गए हो, दूर चले गए हो, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं जो है ऐसी एनर्जीज मुझे लग रहा है कि आपकी तरफ से डरे हुए हैं। आपकी तरफ से इन पर्सन को ऐसा लग रहा है कि, कि रिलेशन जो है बहुत ज़्यादा ही डिस्टर्ब ना हो जाए कि आप अपनी लाइफ में फिर इन पर्सन को जो है एक्सेप्ट भी ना करें। सो ऐसी एनर्जीज से मुझे लग रहा है कि आपके में से कुछ लोगों के पर्सन ऐसी एनर्जी में नज़र आ रहे हैं एंड कुछ लोगों के पर्सन इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मुझे यूनिवर्स पे फेथ करते हुए नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा जैसे पूजा पाठ कर रहे हैं, यूनिवर्स से आपको मांग रहे हैं, दिन रात प्रार्थना कर रहे हैं, ऐसी एनर्जी मैं देख रही हूँ। या फिर अपना कुछ इस पर्सन से कोई गलती हुई है, कोई मिस्टेक हुई है, जल्दबाजी में आकर कोई डिसीज़न लिया है, तो यूनिवर्स उस चीज़ के लिए मुझे लग रहा है माफ़ी मांगते हुए नज़र आ रहे हैं पर्सन कि इनसे ऐसे डिसीज़न रॉन्ग क्यों हो गया और फिर कभी फ्यूचर में इन पर्सन से ऐसी गलती ना हो, ऐसी चीज़ के लिए कहीं ना कहीं आ, ये पर्सन मांग रहे हैं। सो न्यू विज़न की एनर्जीज आपके पर्सन की तरफ से, कोई न्यू बिगनिंग चाहते हैं ये पर्सन आपके लिए। इन पर्सन की सीक्रेट एनर्जीज आ रही है कि पर्सन मन ही मन आपके लिए ये सोचते हैं कि पर्सन आपके साथ में एक न्यू बिगनिंग मिल जाए, कि आपकी तरफ ये पर्सन कम बैक हो जाए, इनसे जो मिस्टेक हो गई है उस मिस्टेक को जो है जल्द से जल्द सुधार लिया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि समय बहुत ज़्यादा निकल जाए। सो इन चीज़ों के लिए मुझे लग रहा है पर्सन बहुत ज़्यादा आपके लिए सीक्रेट फीलिंग यही है इन पर्सन की कि आपके लिए कुछ न्यू बिगनिंग सोच रहे हैं पर्सन, कुछ तो नया है, या तो ये पर्सन आपसे मैरिज करना चाह रहे हैं या कोई कमिटमेंट दिया है उसको पूरा करना चाह रहे हैं, कुछ तो ऐसा है कि ये पर्सन आपके साथ में न्यू करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग चाहते हैं, कोई सरप्राइज़ लेकर आना चाहते हैं आपकी लाइफ में, कुछ तो न्यू करने की एनर्जीज मुझे यहाँ पर शो हो रही है। सो गाइस आई होप आपके साथ में जो रीडिंग है रेजोनेट की हो। Till the time take care, have a nice day.